अब बच्चो वैलेशन अफ गुडविल के हम लोग सेकिंड मैथड पर चलते हैं मैथड इस सूपर प्रॉफिट इसमें गुडविल कैलकुलेट करने के लिए नंबर आफ येर परचेस को सूपर प्रॉफिट से मुडिप्लाई करें पिछले मैथड में नंबर आफ येर मैं तुम्हें बताओं तो थोड़ा सा पहले discussion हुई है अभी फिर बताता हूँ let us assume हमारी industry में 12% या 15% minimum required rate of return अब 15% से अगर कोई कम घमाता है तो basically वो ठीक है ही नहीं आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो माल लेते हो मेरे पास कुछ पैसा है और मैं उसको business में invest करना चाहता हूँ तो सबसे पहले मैं यह देखूँगा कि अगर मैं इसको किसी business में invest ने करके bank में FD ही लगा दूँ bank में FD का मतलब होता है बच्चो risk less rate of return जिसमें कुछ भी loss होना ही नहीं अगर बैंक वालोंने promise किया कि 10% return मिलेगा तो मिलेगा ही मिलेगा चाहे कुछ हो जाए so 10% rate of return is my fixed rate यह तो मैं को आना ही है घर पे 100 कर कोई काम ना करूँ तो भी मुझे 10% आ रहा है लेकिन मैं जिस business में लगाने जा रहा हूँ पैसा उस business का अपना risk है 3% और उस business में पैसे का risk है 2% तो 3% प्लस 2% प्लस 10% जो free का मिल रहा है मैं minimum 15% कमाऊंगा तब ही business करने का फायदा है ना अगर मैं 15% से कम कमा रहा हूँ तो बेवकूफ हूँ रिस्क मिल ले रहा हूँ और गवा भी रहा हूँ 15% से उपर जब मैं 16, 17, 20, 25 कमाता हूँ तो फिर मैं profits में हूँ तो यह जो 15% का rate मैंने तुम्हें थोड़ा सा explain किया तो यह जो फिर मैं 15% से ज्यादा कमा रही है 16% यह 17% वो एक परसन यह दो परसन जो ज्यादा कमा रही है that is super profit, formula में हम इसको ऐसे लिखते है actual profit यह average profit minus normal profit normal वही जो हमें कमाना चाहिए is capital employed into normal rate of return divided by 100, normal rate जैसे मैंने 15% बता है हाँ, अब यह बात बनती है कि capital employed से आपका क्या मतलब है capital employed का मतलब होता है कि मैंने उस business में जितना पैसा invest किया है और उसको निकालने का भी तरीका होता है बच्छो capital employed is one way, total capital of partners, ABC अगर तीन partner से तीन का capital add कर लो balance sheet में जितने profits और reserves हैं add कर लो, general reserve या P&L account और जितने भी losses है वो minus कर लो या total assets में से total outside liabilities को minus कर लो total assets मतलब land, building, plant, machine, furniture, fixes, stock, debtors, cash और total outside liabilities में creditors हो गए, bills, fable हो गए, outsending expenses हो गए, bank loan हो गया, bank overdraft हो गया, या outside liabilities हो partner की किसी बात नहीं कर रहे है, न मैं partner के capital की बात कर रहा हूँ, ना कुछ हाँ, partner का loan है तो वो भी outside liability ही किना जाए, so total assets में से total outside liability minus कर लो, तो भी capital employed आ जेगा, तो सबसे पहले आप निकालो, बच्छो capital employed, सबसे पहले आप निकालो capital employed, इस capital employed पर base करके normal profit, normal profit को average profit में से minus करो, super profit और फिर आपकी goodwill निकलाए, formula में हम 1, 2, 3, 4 लिखते हैं, जब हम question solve कर any better or 4, 3, 2, 1 पर जाते हैं, पहले capital employed निकाल लेंगे, फिर उसके पर normal profit निकाल लेंगे, फिर super profit and then we'll have our goodwill, am I right, okay, done.